दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का railway ntpc भर्ती 2019 की परीक्षा को लेकर बहुत बड़ी अपडेट यहां पर सामने निकल कर आ रही है। आपके एग्जाम कब से शुरू होंगे, एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, उसके विषय में एक महत्वपूर्ण सूचना है, इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। जी हां दोस्तों, rrb ntpc admit card 2019 railway भर्ती बोर्ड rrb ntpc admit card इस दिन जारी हो सकता है। सितंबर में आपके एग्जाम हो सकते हैं। इसके बारे में जो अपडेट निकल कर आ रही है, आइए एक नज़र उस पर डाल लेते हैं। देखिए बड़ी अपडेट यहाँ पर क्या निकल कर आ रही है। rrb ntpc एडमिट कार्ड 2019 भारतीय रेलवे में भर्ती के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड rrb ntpc एडमिट कार्ड जल्द जारी कर सकता है। परीक्षा सितंबर में होगी। इसके लिए एडमिट कार्ड आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिए जाएंगे। एडमिट कार्ड से जुड़ी अपडेट 31 अगस्त आने की संभावना है। एडमिट कार्ड की जो अपडेट है वो 31 अगस्त को आने की संभावना है। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद उम्मीदवार आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। बिना एडमिट कार्ड परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं होगी, ये सबको मालूम है। देखिए भाई, भारतीय रेलवे में भर्ती के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी जल्द ही एनटीपीसी परीक्षा 2019 के लिए एडमिट कार्ड जारी करने वाला है। ये एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं किया गया है। एक बार एडमिट कार्ड जारी होने के बाद ये आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। एडमिट कार्ड 31 अगस्त 2019 के बाद जारी किया जाएगा। ये बड़ी सूचना आ रही है। यह rrb ntpc आवेदन पत्र स्टेटस के जारी की गई नई तारीख के मद्देनजर है। हालांकि इस जानकारी के बारे में एक आधिकारिक अपडेट की घोषणा की जानी है। आरआरबी एडमिट कार्ड जारी होने के बाद आधिकारिक वेबसाइट पर आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट पर नजर रखने की सलाह दी जाती है। सूत्रों के अनुसार परीक्षा सितंबर में होने की उम्मीद बनती है और इसमें कोई देरी नहीं होने की संभावना है। आरआरबी ने एक लाख से अधिक ग्रुप डी पदों के आवेदन के लिए वैकेंसी जारी की थी। हजारों की संख्या में छात्रों की शिकायत के बाद आवेदन को बिना किसी आधार के खारिज कर दिया गया था। कुछ उम्मीदवारों ने कहा कि उनके आवेदन को निर्धारित मानकों का पालन नहीं करने वाले फोटोग्राफ या हस्ताक्षर के आधार पर खारिज किया गया है। अभ्यर्थियों ने इसे अनुचित बताया। आरआरबी ने अब आवेदन की समीक्षा करने का निर्णय लिया है। उसके लिए भी आपकी जो अपडेट है वो भी 31 अगस्त को आने वाली है। तो यहाँ पर बड़ी खुशखबरियाँ आपको मिलने वाली हैं 31 अगस्त को। फिलहाल कोई भी अपडेट आएगी हम आपको सूचित करेंगे। धन्यवाद।